आप सभी का स्वागत है इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स के डे सिक्स में। और आज का ये वीडियो पिछले सभी वीडियो से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज मैं कुछ आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट बताने वाला हूँ। अच्छा मान लीजिए कोई आपसे कहे कि रोज मॉर्निंग में आपको सुबह उठ के खाली पेट फ्रूट्स खाने हैं, फ्रूट्स काटने और खाने हैं। और दोपहर में लंच से पहले आपको रोज सैलेड खाना है जिसमें कुकुम्बर होना चाहिए अनियन हो, टमाटो हो। और शाम को चार या पाँच बजे आपको जूस पीना है एक ग्लास, जिसमें ऑरेंज और पाइनएप्पल होना चाहिए। तो आप दो तीन दिन तो कर लेंगे, लेकिन आप हमेशा नहीं कर पाएँगे। कभी आप भूल जाएँगे, कभी आपको सुस्ती आ जाएगी करने में, और फिर कभी कभी क्या होगा कि फ्रूट्स अवेलेबल नहीं है, सैलेड के लिए आपके पास में जो कुकुम्बर है नहीं है आज, इस तरह की प्रॉब्लम्स आएँगी। तो ठीक इसी तरह से जब आपसे कोई ये कहता है कि इंग्लिश सीखने के लिए, और कोई क्या कहता है, मैं खुद कहता हूँ कि आपको वॉच करना चाहिए, यानी इंग्लिश देखनी चाहिए, इंग्लिश सुननी चाहिए, लिसन करना चाहिए और इंग्लिश बोलने की प्रैक्टिस करनी चाहिए। तो आप ये तभी कर सकते हैं जब आपको कोई ये बता दे कि कहाँ पर ये काम करना है। सिर्फ कर लो, बोल देने से काम नहीं होता है, क्योंकि आप कहाँ जाएँगे, कहाँ जाकर के लिसनिंग की प्रैक्टिस करेंगे, कहाँ जाकर के आप कुछ देखेंगे, कहाँ जाकर के आप स्पीकिंग की प्रैक्टिस करेंगे। तो इसलिए मैंने आपके लिए एक कंप्लीट कोर्स मॉड्यूल बनाया है, एक कंप्लीट कोर्स मॉड्यूल। इस कोर्स मॉड्यूल में डेली बेसिस पे, डेली एक भी दिन छूटेगा नहीं, डेली दो तीन चीजें हैं देखिए। एक तो इंग्लिश कॉन्वर्सेशन, डेली आपको एक इंग्लिश कॉन्वर्सेशन मिलेगी एवरी डे। इसमें क्या है, दो लोग, तीन लोग, चार लोगों के बीच में बात हो रही है, जो वो इंग्लिश में बोल रहे हैं ऊपर कॉल आउट में लिखा हुआ आ रहा है और नीचे सबटाइटल में हिंदी में लिखा हुआ आ रहा है। ये तो हो गई डेली बेसिस पे एक कॉन्वर्सेशन। अच्छा, कहाँ मिलेगी, कैसे मिलेगी अभी बताता हूँ, लेकिन उससे पहले देखिए क्या क्या चीजें हैं। एक तो इंग्लिश कॉन्वर्सेशन, एक है स्टोरी अनुवाद को सुनना, स्टोरी ट्रांसलेशंस लिसनिंग। इसमें आपको डेली एक स्टोरी, छोटी सी एक स्टोरी, ताकि ज्यादा टाइम आपका वेस्ट ना हो, five to ten minutes. Story किस तरह की होती है, जैसे एक राजा था, देयर वाज अ किंग, उसकी दो रानियाँ और तीन बच्चे थे। He had two queens and three children. वो रोज जंगल में शिकार करने जाया करता था। He used to go to the jungle for hunting every day. इस तरह से हिंदी में इंग्लिश में, हिंदी में इंग्लिश में, तो ये ट्रांसलेशन हो गया। लेकिन ट्रांसलेशन को आप सुन रहे हैं क्योंकि उसकी ऑडियो आ रही है, तो आपको देखना नहीं, आँखों को दर्द नहीं करना है। आपने कान में लगाया ईयरफोन और सुना, ध्यान से सुना। इस तरह से आपके माइंड में धीरे धीरे ट्रांसलेशंस के माध्यम से चीजें क्लियर होती जाएँगी कि अच्छा, हिंदी के इस सेंटेंस को इंग्लिश में ऐसे बोला जाता है।
तो डेली एक ट्रांसलेशन आपको मिले, डेली। और तीसरा, इंग्लिश बोलने की प्रैक्टिस, इंग्लिश स्पीकिंग प्रैक्टिस। इसमें क्या है कि आप इंग्लिश बोलने की प्रैक्टिस करें, खुद बोलें। अच्छा, इंग्लिश स्पीकिंग प्रैक्टिस के भी तीन मेथड होते हैं। देखिए, पहला मेथड होता है हिंदी स्पीक, यानी हिंदी में एक आवाज आएगी, स्पीक किया जाएगा। फिर इंग्लिश में भी स्पीक किया जाएगा, इंग्लिश में भी बोला जाएगा। तो पहले सेंटेंस को हिंदी में बोला, फिर इंग्लिश में बोला, और फिर आपसे बोला गया कि अब आप इसे क्या करो, रिपीट करो। आर का क्या मतलब है? रिपीट। दूसरा मेथड ये होता है, हिंदी में केवल लिखा हुआ है, राइट, रिटर्न, रिटर्न मतलब लिखा हुआ, हिंदी में सिर्फ लिखा हुआ है, हिंदी की आवाज नहीं आ रही है, इंग्लिश में आवाज आ रही है और आपसे कहा जा रहा है कि जो आवाज आ रही है इंग्लिश में उसी को आप रिपीट करो। ये दूसरा मेथड है। और तीसरे मेथड में हिंदी की आवाज आ रही है, जैसे मैं आपसे कह रहा हूं, मान लीजिए एक छोटी सी वीडियो है, उसमें इंग्लिश स्पीकिंग प्रैक्टिस हो रही है, तो मैं आपसे हिंदी में कुछ कह रहा हूं, उसने मुझे देखा था, और अब उसका इंग्लिश लिखा हुआ आ रहा है रिटर्न, और आपको रिपीट करने के लिए बोला जा रहा है कि अब आप बोलिए ही हैड सीन मी, उसने मुझे देखा था, तो ही हैड सीन मी। फिर इंग्लिश में एक और आवाज आई, आपने, सॉरी हिंदी में आवाज आई, फिर आपने इंग्लिश में रिपीट किया। तो ये तीनों मेथड्स को लेकर के एक छोटी सी वीडियो जिसमें आपका 10 से 15 मिनट का टाइम लगे। तो इंग्लिश स्पीकिंग प्रैक्टिस भी रोज वन वीडियो पर डे। तो ये जो कंप्लीट कोर्स मॉड्यूल मैंने बनाया है, ये पहले तो मैं आपको थोड़ा सा इसका ओवरव्यू दिखा देता हूं कि ये कहां पर अवेलेबल है। सबसे पहले आप जाएंगे मेरी वेबसाइट पे। वेबसाइट है मेरी www.spokenenglish.guru। ये देखिए, मैं क्रोम ब्राउजर पे गया, मैंने टाइप किया www.spokenenglish.guru, मैंने इसे सर्च किया, वेबसाइट आपके सामने खुल गई है। आप देख सकते हैं English speaking course, listening, watching and speaking practice. यहां पर आप नो मोर पे क्लिक करेंगे, आपके सामने एक कोर्स का पेज खुल गया, इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स। इसमें आप देख सकते हैं एक डेमो वीडियो आपके सामने है। ये कॉन्वर्सेशन की एक डेमो वीडियो है। इसी तरह की कॉन्वर्सेशंस आपको मिलेंगी। तो इस कॉन्वर्सेशन को, छोटी सी कॉन्वर्सेशन है, 1 मिनट 39 सेकंड्स की, इसे प्ले कर देता हूं। आप देख सकते हैं किस तरह की कॉन्वर्सेशंस हैं। तो प्ले कर देते हैं।
Shreya, why are you not doing your homework?
I don't understand the questions. They're really difficult.
A question is only difficult until you know how to solve them. You need to practice to get better.
Mom, how am I supposed to solve the questions when I do not even understand them?
If the lesson was not clear to you, why did you not ask your teacher about it in the class?
I tried, but there was no time left after the class and she went home early.
Well, that's bad. She should clear the doubts of the students before giving them homework.
She rarely does that. She thinks asking questions in the middle of the class creates disturbance, so she tells us to ask them after the class. But then we don't get time after the class.
I should complain to your principal about it.
She's a very good teacher otherwise. Anyway, even the principal can't do much about it because we have many topics to cover in very little time. The school hours are not enough to clear the doubts.
That would always create problems for the students then. I can help you, but I also have my own work to do. It's not possible for me to manage everything alone. Clearing your doubt should be the responsibility of your teacher, and that is the proper way.
What am I supposed to do for now?
I will help you this time, but I will talk to your teacher later and make sure that she clears all your doubts in the class from the next time.
Okay, Mom.
Go bring your textbook. We will begin now.
Yes, Mom.
अब जो ये आपने कॉन्वर्सेशन सुनी और देखी, इसकी जो स्क्रिप्ट है, आप देखिए, स्कूल के शिक्षकों द्वारा डाउट क्लियरिंग क्लासेस के महत्व पर अपनी बेटी श्रेया से बात करती हुई माँ, इंग्लिश में भी बताया गया। फिर माँ ने क्या कहा, श्रेया तुम अपना होमवर्क क्यों नहीं कर रही हो? Shreya why are not doing your homework? तो आप यहाँ पर ऑडियो सुन सकते हैं, ऑडियो का बटन आपको दिख रहा है ये,
Shreya, why are you not doing your homework?
और आप इंडिविजुअल डायलॉग्स को डाउनलोड भी कर सकते हो, प्लेबैक की स्पीड भी अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। ठीक है, इस तरह से आप सभी डायलॉग्स को देखोगे और उनकी ऑडियो को भी इंडिविजुअली सुन सकते हो। इसके बाद लिसन ऑडियो में यहां पर आप पूरी कॉन्वर्सेशन की स्क्रिप्ट को सुन सकते हो। ये देखिए मैं प्ले करता हूं,
Shreya, why are you not doing your homework?
I don't understand the questions. They're really difficult.
तो इसे मैं पॉज कर देता हूं। गाइस, मैं तो ये चाहता हूं कि जितनी भी कॉन्वर्सेशंस, चूंकि डेली एक कॉन्वर्सेशन आपको यहां पर मिलेगी, डेली एक नई कॉन्वर्सेशंस, और पिछली जो कॉन्वर्सेशंस हैं उन्हें भी आप देख पाओगे। और साथ ही साथ इंग्लिश स्पीकिंग प्रैक्टिस का भी उस पर भी काम चल रहा है, क्योंकि कॉन्वर्सेशंस का तो पूरा मॉड्यूल हमने तैयार कर लिया है, लेकिन इंग्लिश स्पीकिंग प्रैक्टिस और ट्रांसलेशन स्टोरीज का जो ऑडियो है उस पूरे फॉर्मेट पे इस समय मेरी टीम काम कर रही है। तो मैं तो ये चाहता हूं कि ये पूरा कोर्स आप फ्री ऑफ कॉस्ट एक्सेस कर सकें, लेकिन मेरी भी कुछ लिमिटेशंस हैं। लिमिटेशंस कैसी हैं? पहली लिमिटेशन है मैन पावर। मेरे पास एडिटिंग के लिए, जो कि इस एनिमेटेड वीडियो पे, इस तरह की वीडियोस पे या इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स की वीडियो पे या ट्रांसलेशन स्टोरीज की जो वीडियो बनेंगी उन पे काम करने के लिए, एडिट करने के लिए एडिटर्स की टीम है। साथ ही साथ कॉन्वर्सेशंस में आप जानते हैं कि केवल एक आदमी अपनी वॉइस नहीं दे सकता, क्योंकि दो तीन चार लोगों के बीच में कॉन्वर्सेशन हो सकती है, तो अलग-अलग वॉइसेस आपको चाहिए। तो इंग्लिश एक्सपर्ट्स की, जो बोलने में एक्सपर्ट्स हैं, उनकी भी एक टीम मैंने सेट कर दी है।
तो चूँकि यहाँ पर लिमिटेशंस हैं और साथ ही साथ जब बहुत सारे बच्चे कोर्स को ज्वाइन करते हैं तो वेबसाइट पे, सर्वर पे लोड पड़ता है, उसको मेंटेन करना, वेबसाइट डेवलपमेंट को मेंटेन रखना, इन सब चीज़ों के लिए जो मैन पावर लग रही है, जो एक्सपेंडिचर्स हो रहे हैं, उसकी वजह से मुझे इस कोर्स को पेड बनाना पड़ा। ठीक है, ये मैं आपको बताना चाहता हूँ। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर देखिए प्लान्स कुछ रखे गए हैं, जैसे कि मंथली प्लान है, वन मंथ का प्लान है, वन मंथ तक आपको वन वीडियो हर मॉड्यूल पे मिलेगी। ऐसे ही क्वार्टरली प्लान है थ्री मंथ्स का जो ट्रिपल नाइन में है, ऐसे ही ईयरली प्लान है। मेरी रिकमेंडेशन है क्वार्टरली प्लान आप ले सकते हैं, हालाँकि आपको नाइन नाइन्टी नाइन पे नहीं करना है, फोर्टी परसेंट का डिस्काउंट आपको मिलेगा। आपको एक कोड यूज करना है, प्रोमो कोड गुरु ट्वेंटी टू। अब देखिए, मान लीजिए मैं इसे खरीद के दिखाता हूं किस तरह से खरीदा जाएगा। गेट प्लान पे क्लिक किया, ठीक है, मैंने यहाँ पर अपना फुल नेम, अपना फ़ोन नंबर, अपना ईमेल एड्रेस और क्रिएट अकाउंट पासवर्ड में जो भी पासवर्ड मेरे को क्रिएट करने का मन किया मैंने उसे लिख दिया है। अच्छा, ये जो ईमेल आईडी और पासवर्ड है इसी से आपको नेक्स्ट टाइम लॉगिन करने की ज़रूरत पड़ सकती है, इसलिए जो भी पासवर्ड आप बनाएंगे उसे आप याद रखिए कि आपने क्या पासवर्ड बनाया, और ईमेल एड्रेस भी सही लिखिए ताकि उस पर मैसेज भी आए कंफर्मेशन का कि आपने इस कोर्स को ज्वाइन किया है। अच्छा, यहाँ पर ये देखिए प्राइस आ रहा है nine ninety nine. Have a coupon पे आप क्लिक करेंगे, कूपन कोड डालेंगे आप गुरु ट्वेंटी टू। गुरु ट्वेंटी टू डाल के जब आप अप्लाई करेंगे तो यहाँ पर 400 माइनस हो गया और अब ये बन गया है 599। अब प्लेस ऑर्डर पे क्लिक करके हम पेमेंट करेंगे। पेमेंट करने का तरीका कोई भी हो सकता है। फिलहाल मैं जैसे एंटर यूपीआई आईडी, मैं अपना गूगल पे का आईडी डाल देता हूँ और अब मैं वेरीफाई एंड पे पे क्लिक कर देता हूँ। अच्छा, ये इस फ़ोन पे मेरा गूगल पे नहीं है, मैं दूसरा फ़ोन ले लेता हूँ, उससे मैं इसे अप्रूव कर देता हूँ। ये मैं गया गूगल पे पे, जैसे मैंने इस पर सबमिट किया, ये देखिए इस पर पेमेंट हो गई है और यहाँ पर पेमेंट सक्सेसफुल। तो इस तरह से मैंने इस कोर्स को अब ज्वाइन कर लिया है। ज्वाइन करने के बाद you have successfully enrolled in the course English conversation course, go to course. अब गो टू कोर्स में आप क्लिक करेंगे और आप जाएंगे कोर्स के अंदर। तो लेटेस्ट वीडियो तो आपके सामने होगी। डेली जब आप इस कोर्स पे आएंगे तो डेली आपको लेटेस्ट वीडियो दिखेगी, उसकी स्क्रिप्ट आपको पूरी एज it is दिखेगी जैसे मैंने आपको डेमो में बताया था। उसके बाद नीचे ऑडियो और उसके बाद रिसेंट कॉन्वर्सेशंस भी आपको दिखेंगी, ठीक है, recent conversations, conversation one two three four जो भी है। और उसके बाद ऑल कॉन्वर्सेशन सिंस लॉन्च्ड। तो मान लीजिए कॉन्वर्सेशन वन को मेरे को देखना है, मैंने इस पर क्लिक किया, कॉन्वर्सेशन वन मेरे सामने आई।
और अब इस कॉन्वर्सेशन को मैं देख सकता हूँ, सुन सकता हूँ और इसकी स्क्रिप्ट को भी मैं देख सकता हूँ। तो यहाँ पर अभी फिलहाल तो कॉन्वर्सेशन आपको दिख रहा है। इसके बाद यहाँ पर इंग्लिश स्पीकिंग प्रैक्टिस और ट्रांसलेशन स्टोरीज दोनों को ऐड कर दिया जाएगा। अच्छा दूसरा नेक्स्ट टाइम से अगर आपको आना है, आप आए, आपको लॉगिन करना है, क्योंकि हुआ ये कि आप अपना लॉगिन आईडी आपका वैसे तो एक बार आप जब ज्वाइन कर लेते हैं तो जनरली लॉग आउट होता नहीं है, लेकिन मान लीजिए कि आप दोबारा से spoken English dot Guru website पे आए, ठीक है। अब आप देखिए यहाँ पर लॉगिन, जो नो मोर पे आप गए थे उसकी जगह यहाँ पर देखिए लॉगिन भी है ना एक ऑप्शन, इस पर आपने क्लिक किया। जैसे आपने क्लिक किया देखिए यहाँ पर आ गया ना क्वार्टरली प्लान है। और अब मैं जाता हूँ my course पे, और my course पे जाने के बाद में जो भी रिसेंट वीडियो मेरे को दिखेगी, तो ये आप कर सकते हैं। अच्छा, इसके अलावा एक काम आप और कर सकते हैं ताकि नेक्स्ट टाइम से आपको बार-बार वेबसाइट पे ना जाना पड़े, फिर लॉगिन पे ना क्लिक करना पड़े। आप इसका होम स्क्रीन पे एक शॉर्टकट बना सकते हैं। कैसे बना सकते हैं देखिए, आप देख रहे हैं यहाँ थ्री डॉट आपको दिख रहे हैं टॉप में राइट साइड, इस पे आप क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद आप देखिए add to home screen, add to home screen कर दीजिए और यहाँ पर आप सिंपली इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स ही लिख दीजिए। उसके बाद जब आप ऐड पे क्लिक करेंगे तो आप अपने, ये देखिए आप देख रहे हैं अपनी होम स्क्रीन पे यहाँ पर इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स करके ये ऐड हो गया है। इस पे आप क्लिक करेंगे तो एनी टाइम आपका ये कोर्स खुल जाएगा, आप लॉग आउट नहीं होंगे। तो जनरली लॉग आउट होता नहीं है, बाई चांस कभी हो जाए तो अपना ईमेल आईडी और जो आपने क्रिएट किया था पासवर्ड वो आपको ध्यान रखना है ताकि नेक्स्ट टाइम लॉग इन करने में दिक्कत ना हो। बाकी जब आप इस कोर्स को ज्वाइन करेंगे with in 24 to 48 hours मेरी टीम के मेंबर आपको कांटेक्ट करेंगे और आपको पूरा प्रोसीजर बताएंगे। कोई भी कंफ्यूजन है किसी भी तरह की तो आपको पूरा गाइड करेंगे। तो आज के लिए फिलहाल यहीं तक। अगर आपको ये वीडियो लेक्चर हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा और कमेंट्स में बताइएगा कि इस कोर्स को लेकर के आप क्या सोचते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में और स्टार्ट करेंगे डे सेवन। तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।